दोस्तों, आज मैं आप से महा कभी सूर्दास और उनकी कविता के बारे में बात करूँगा और सूर्दास के दो पद भी आपके सामने रखूँगा और उनका आर्थ भी बताऊँगा सूर्दास मध्यकाल के एक बड़े कभी माने जाते हैं मध्यकाल का मतलब है हिंदी साहित्य के इतिहास के अनुसार वह मध्यकाल जिसमें भक्तिकाल आता है मतलब पूर्व मध्यकाल सूर्दास और मध्यकाल के सब ही संत भक्तों की एक बिशेष्टा यह है कि उन्हों ने अपनी कविता में अपने जीवन के बारे में बहुत कम लिखा है इसलिए उनके जीवन की खोजबीन का काम हिंदी के विद्वानों और आलोचकों ने किया है और विद्वान और आलोचक तो वही अपने को मानता है जो दूसरे किसी से सहमत न हो इसलिए सूर्दास के जन्म के बारे में उनकी मृत्यु के बारे में और उनके जन्म अस्थान के बारे में भी अनेक मत हैं सबने अपने अपने अनुसार उनके जन्म का समय तै किया है मृत्यु का समय तै किया है और पैदा होने के अस्थान के बारे में भी अपनी राय जाहिर की है लेकिन तीन बातें सूर्दास के बारे में निर्विबाद कही जा सकती हैं पहली बात यह कि वे पंद्रहुवी सदी में पैदा हुए थे और सोलहुवी सदी में दिवंगत हुए या मृत्य को प्राप्त हुए दूसरी बात यह है कि उनके जन्म स्थान के बारे में लोगों का कहना यह है कि एक तो कुछ लोग कहते हैं कि वो मथ्वरा के निकट रूनकता में पैदा हुए थे कुछ दूसरे लोगों की राय है कि वे दिल्ली के पास हर्याना में सीही एक जगे है वहां पैदा हुए थे जाहिर है चाहें रूरकता में हो या सीही में हो इससे सूर की कविता में कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन जो बार्त निर्विबाद है वहिया कि सूर्दास बल्लभाचार्ज के सिस्य थे और अस्टचाप के कवियों में सरवाधिक प्रसिद्ध कवित थे सूर्दास के तीन गरंथ माने जाते हैं एक तो सूर्सागर दूसरा है साहित लहरी और तीसरा है सूर्सारावली यह जो सूर्सागर है उसको छोड़ कर बाकी जो उनकी कविता की किताबे मानी जाते हैं उसके बारे में भी विद्वानों की अलग-अलग राय है कि वे सूर्दास के हैं भी या नहीं हम इस बिबाद में भी आपको नहीं ले जाना चाहते लेकिन जो सर्ब मानने बात है वो यह है कि सूर्सागर सूर्दास की ही रचना है सूर्दास के बारे में एक बात और सर्ब मानने है वो यह है कि सूर्दास क्रिष्ण भक्त थे और क्रिष्ण की वाल लीला और प्रेम लीला के गायक कवी थे इसलिए सास्त्री भासा में उनको वातसल और स्रिंगार का कवी कहा जाता है और ठीक ही कहा जाता है आचाई राम चंसुकुज ने तो यह भी लिखा है कि वातसल और स्रिंगार के छेत्र में सूर्दास ने जो कुछ लिखा है उसके बाद कुछ लिखना लगभग कवियों के लिए असंभव हो गया इसलिए प्रायः वातसल और स्रिंगार के बारे में परवर्ती जो हिंदी काब है बाद का जो हिंदी काब है उस सब पर सूर दास का गहरा असर है आपके सामने मैं सूर सागर के एक बड़े प्रसंग के पद रखोंगा सूर सागर में एक प्रसंग है भ्रमर गीत का भ्रमर गीत में संछेप में यह इस्थिती है कि क्रिष्ण के बरज से मथुरा चले जाने के बाद क्रिष्ण की प्रेमिकाएं गोपिकाएं उनके बीरह में ब्याकुल थी क्योंकि गोपियों का और क्रिष्ण का प्रेम अचानक पैदा हुआ प्रेम नहीं था गोपियों ने एक बार कहा भी था भ्रमर गीत का ही एक पद है कि लरिकाएं के प्रेम को हो अलिकैसे छूटत मतलब बचपन से क्रिष्ण और गोपियों के बीच प्रेम धीरे धीरे बिकसित हुआ और वह क्रमसह प्रगाड़ और प्राउड होता गया क्रिष्ण ने मतुरा जाने के बाद वहां से अपने मित्र उद्धाव को गोपियों के पास भेजा दूत के रूप में पर यह जो दूत के रूप में उद्धाव आये उग्ञानी पुरुस्त थे यह ध्यान रखिए कि प्रेम में ग्ञान सहायक नहीं बाधक ही होता है इसलिए रीतिकाल के महाकवी घनानंद ने कहा था कि अतिसूधो सनेह को मारग हैं जह नेकु सयान अपमाक नहीं प्रेम के रास्ते में थोड़ी भी चाला की प्रेम के स्वरूप को बिगार देती है पर उद्धव तो बड़े भरी ग्यानी समझते थे अपने आपको उनको अपने ग्यान का गर्व भी था बलकि क्रिस्न ने उसी गर्व को खंडित करने के लिए गोपियों के पास भेजा कि प्रेम के सागर में जाकर लहाय आएं तो ग्यान का जो आबरर है वो हट जाएगा ये जो उद्धव आए गोपियों से बातचित करने उसी बीच में एक भरमर कहीं से उड़ता हुआ आ गया अब ये भी ध्यान रखिए कि भरमर एक वास्तविकता भी है और एक प्रतीक भी है आप लोग सब लोग भरमर को जानते हैं पर प्रतीक भरमर इस चीज का है कि वो क्रिस्न का प्रतीक बन गया है भरमर की विशेष्टा ये है आधुनिकाल के हिंदी के महाकवी जैसंकर प्रसाद ने एक कविता में लिखा है कि मधुप कब एक कली का है बिहारी कुझ गली का है मतलब भरमर जो है किसी एक कली या फूल से अस्ठाई रूप से जुड़ा नहीं होता इसलिए गोपियां भरमर के माध्यम से जो कुछ कहती हैं वो तीन लोगों को संबोधित है स्वैम भरमर को उद्धाओ को और कृष्ण को भी तो आईए गोपियों ने उद्धाओ से जो कुछ कहा उसके प्रसंग में सूर्दास के एक पद को हम देखे गोपियां गाओं की इस्त्रियां थी गोपियां किसी ग्यानी से दबना नहीं जानती थी और वो गहरे ब्यंग और बिनोद भाव से उद्धाओ से बात करती है पहला पद है उद्धो तुम हो अतिबड़ भागी गोपियों का असली एरादा तो ये कहने का है कि उद्धो तुम तो परम अभागे हो क्योंकि प्रेम से कभी तुम्हारा कभी कोई संबंद रहाई नहीं है वह मनुसे अभागा ही होगा जिसने कभी जीवन में प्रेम किया ही नहीं पर गोपियां यह कहने के बदले क्योंकि यह सीधे कथन होता ब्यंग कर रही हैं कभी ता भी बहतर बन रही है उद्धो तुम्हो अति बड़ भागी अपरस रहत सनेह तगाते नाहिन मन अनुरागी पुरेइन पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी जयों जलमां तेल की गागर बूधन ताको लागी प्रीति नदी में पावन बोरियो द्रिस्टिन रूप परागी सूरदास अबला हम भोरी गुर्चीटी जयों पागी उद्धो तुम हो अति बड़ भागी उद्धो तुम तो बड़े भागयवान हो अपरस रहत सनेह तगाते तुम प्रेम के धागय का असपर्स तुम्हें हुआ ही नहीं न धागय ने तुम्हें छुआ न तुमने धागय को छुआ ना ही न मन अनुरागी और तुम्हारे मन में कभी प्रेम पैदा ही नहीं हुआ कैसे हो तुम दूसरी उपमा गोपियों ने दी कि जैसे पुरईन का पत्ता कमल या पुरईन का पत्ता पत्ता भी होता है और कमल हो तो फूल भी होता है तो वो पानी में ही रहता है लेकिन पानी से अलग रहता है इसलिए गोपियां कह रहे ही कि पुरईन पात रहत जल भीतर तारस देह नदागी लेकिन जल में रहने के बावजुद जल की एक बूद उस पर ठहर नहीं पाती वही हालत तुम्हारी है गोपियों ने एक और उदाहन दिया कि जियों जलमा ही तेल की गागर बूद नता को लागे अगर एक तेल से भरी हुई गगरी पानी में डुबा दी जाए तो उस पर एक बूद पानी ठिकता नहीं है वैसे ही हो तुम्हारी प्रीत नदी में पाव न बोर्यों तुम्हें प्रीत या प्रेम की नदी में पैर भी नहीं रखा है नहाना तो छोड़ वी जी दृष्टिन रूप परागी और तुम्हारी जो आँखे हैं उनमें रूप का पराग रूप की आभा कभी ये तुम्हारे आँख में लगी ही नहीं या आँख तुम्हारी वहां तक पहुची ही नहीं गोपियों ने गहरे ब्यंग के बाद अत्यंत विनय के साथ यह कहा कि सूर्दास अबला हम भोरी हम इस्त्रियां तो भोली इस्त्रियां हैं गोपियां भोली मैंने सीधी सादी तो हम तो गुड में जैसे चीटी सट जाती है और मर जाती है तो भी उससे अलग नहीं होती कि उसी तरह हम कृष्ण और उनके प्रेम से अभी भाज रूप से संबद हैं हम उनसे दूर हो ही नहीं सकते इसलिए तुम्हारा सारा उपदेश हमारे लिए बैर्थ है एक और पद देखिए यह भी गोपियों के अपार प्रेम का प्रमाण है मन की मन ही माज रही कहिए जाई कौन पे उद्धो ना ही परत कही अवधियधार आस आवन की तनमन विथा सही अब इन जोग संदेशन सुन सुन बिरहिन बिरह दही चाहत हुती गुहार जितही ते उतते धार बही सूर दास अब धीर धरहिकों मर्यादा न लही गोपियां कहती हैं कि मन की मन ही माज रही माज मने मद्धे माने हमारे मन की बात हमारे मन में ही रह गई हम लोग कृष्ण से अपनी पूरी बात नहीं कह पाईए आगे कहती हैं कि कहिए जाई कौन पे उधो ना ही परत कही देखिए प्रेम एक ऐसा भाव है कि जब वह गहरे इस्त्री या पुरुस के मन में होता है तो कुछ कहते नहीं बनता आधुनिकाल के एक कवी हैं जगना दासरत ना कर उन्होंने इसी भ्रमरगीत की कथा को उद्धो सतक नाम के अपने काब में रखा है उसमें एक जगना उन्होंने लिखा है कि कहते न बने सहते न बने मन ही मन पीर पिरईवो करे प्रेम की ब्यथा न कहते बनता है न सहते बनता है पर मन में ब्यथा दुख पीडा तो रहती ही है वही बात गोपियां कह रही है कहिए जाई कौन पे उधो ना ही परत कहीं किस से जाकर कहें कहा नहीं जाता हम लोग तो अवधी अधार आस आवन की हम लोग तो कृष्ण यह कह कर गए थे कि हम कुछ दिनों में लौट आएंगे जो समय दे कर वो गए थे आवधी काल जो बता गए थे हम तो उसी के आधार पर जीवित थे और सरीर और मन दोनों की बेथा सह रहे थे आप बदले में तुम जोग का संदेश लेकर आए हो तो यह सुनकर हमें ऐसा ही लग रहा है जैसे गाओं के मुहाबरे में जले पर नमक छेड़कने जैसा कि हम और भी अधिक गहरे बियोग में डूब गए हैं और जल रहे हैं हम जिससे अपने प्रेम के पाने की उमीद करते थे मतलब कृष्म से और जिससे अपने दूख से छुटकारे की उमीद करते थे उधर से ही ग्यान और योग की ऐसी धार आई है कि उसमें हम दूब उतरा रहे हैं सूर की गोपियां कहती हैं कि सूर दास अब धीर धराओ क्यों हम कैसे धीर धरें कहीं कोई हमारे धीर धैर का आधार नहीं है कोई बाध नहीं है कोई आड नहीं है कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको थाम कर पकड़ कर हम अपना दर्द सहें इस प्रक्रिया में गोपियां अपनी ब्यथा को उद्धों से कहती हैं मैंने पहले ही आप से कहा था कि गोपियां गाओं की इस्त्रिया हैं इसी लिए उनमें दो प्रवर्तियां साथ साथ दिखाई गेती हैं ब्यंग की प्रवर्ति विरोध की प्रवर्ति और स्वैम अपनी निरीहता की प्रवर्ति ये सब गोपियां बेक्त करती हैं महा कभी सूर्दास ने गोपियों की बिहवलता बेचैनी निरुपायता सब को एक साथ ब्यक्त किया हैं और साथ ही भ्रमर उद्धो और क्रिश्न तीनों पर गहरा ब्यंग किया है जिसको पढ़कर और सुनकर किसी भी स्रोता और पाठक का मन प्रसन्न हो जाता है कर दो